तो अगर छः पैकेट की बात की जाए दोस्तों, अगर ये आप होलसेलर हो और रिटेल में छोटे दुकानदारों को बेचोगे तो यही आपको बेचना पड़ेगा। इसमें दस दस वाली दस पीसेस होती है दोस्तों। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यकीन है कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों मैं बनिया आज आपसे बात करने वाला होम लाइट माचिस की एक रुपये और दो रुपये वाली माचिस के बारे में। आज हम जानेंगे इसकी होलसेल रेट और रिटेल में होने वाली मार्जिन के बारे में दोस्तों, और डिटेल में बात करेंगे एजेंसी रेट क्या है, इसकी खुदरा में बिक्री कितनी है, हर एक चीज़ बात करेंगे। तो आज के वीडियो में लास्ट तक जरूर रहिए दोस्तों। और चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दें कि बाद में आप लोग भूल जाते हो सब्सक्राइब नहीं करते। चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करें। देखिए दोस्तों ये रहे हमारी दो रुपये वाली होम लाइट माचिस जो कि पाँच केस से हमने आज ही मंगवाया है। और ये एक रुपये वाली माचिस है होम लाइट की जो कि एजेंसी द्वारा ज़बरदस्ती भेजा गया है। हमने नहीं मंगवाया था, फिर वापस करना भी उचित नहीं था तो हमने रख लिया। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों पाँच केस का यहाँ पे होम लाइट माचिस है दोस्तों, पाँच पैकेट मंगवाया हमने। तो होम लाइट माचिस दो रुपये वाली पाँच केस है। यहाँ पे देखिए बाईस सौ अठारह रुपया छियासठ पैसा आपको पड़ा है, यानी कि चार सौ चवालीस रुपये एक केस का प्राइस है यहाँ पे इस एक केस का, जिसमें आपको दोस्तों दस पीसेस के साथ ये दस वाली पाव हम मिलती है और ये दस ये दस पीसेस वाली छः मिलती है, यानी कि साठ साठ पाव आपको दस ये ऐसा ऐसा मिलता है इसमें एक केस में। तो कुल छः सौ का छः सौ का वैल्यू है दोस्तों इसमें। तो यहाँ पे अगर बात किया जाए दोस्तों इसमें तीन सौ पीसेस हैं दो रुपये वाली, यहाँ पे देख सकते हो तीन सौ मैच बॉक्स है और यहाँ पे साठ पैकेजेस हैं पाँच मैच बॉक्स की, यानी कि आपको तीन सौ पीसेस देखने को मिलती है। नेट इसका वैल्यू हो गया छः सौ रुपया और आपको चार सौ चवालीस में मिलता है। तो अगर छः पैकेट की बात की जाए दोस्तों, अगर ये आप होलसेलर हो और रिटेल में छोटे दुकानदारों को बेचोगे तो यही आपको बेचना पड़ेगा। इसमें दस दस वाली दस पीसेस होती है दोस्तों, दस पाव होती है यानी कि। तो इसमें अगर बात किया जाए दोस्तों चौहत्तर रुपये मिलता है हमको एक इंडिविजुअल पीस, क्योंकि चार सौ चौवालीस में आपको छः पैकेट मिलती है तो एक पैकेट की चौहत्तर रुपये प्राइस है और दस पीसेज रहती हैं उसमें, तो सात रुपया चालीस पैसा एक इसको जो अगर बेचोगे आप इसको निकाल के तो सात रुपये चालीस पैसे आपको ख़रीद पड़ता है दोस्तों, और दस रुपये बिकता है, आप समझते होंगे दो रुपया साठ पैसा आपको ख़रीद बचत होगी एक पीस बेचने पे। इसको अगर पैकेट बेचते हो ऐसा तो बिरासी रुपये बिकता है दोस्तों, चौहत्तर रुपये खरीद था तो आठ रुपये की बचत होगी इस एक पैकेट पे। तो देख सकते हो आप कितना ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन है इस पर। उसके बाद अगर बात किया जाए दोस्तों एक रुपये वाली माचिस की, तो इसमें भी दोस्तों छः सौ का माल है, लेकिन ये भला कि दोस्तों ये छः दस पीसेज रहती हैं, ये दो रुपया वाले नहीं है तो इसमें डबल पीसेज है, इसमें तीन सौ पीस है, इसमें छः सौ पीस है, क्योंकि इस एक पैकेट में दस पीसेस हैं और इस एक पैकेट में पाँच ही पीसेस रहती हैं, क्योंकि दस रुपये की ये हो गई और ये भी दस रुपये की हो गई, तो दस पीसेस रहती हैं एक रुपये वाली। <clears throat> तो देख सकते हो आप यहाँ पे छः सौ मैच बॉक्स है, साठ पैकेजेस हैं दस मैच बॉक्स की, यानी कि छः सौ एक रुपये वाली माचिस है, छः सौ का माल है इसमें। और आपको इसका खरीद दोस्तों देख सकते हो चार सौ सतासी रुपया इकसठ पैसा पड़ा है, यानी कि इक्यासी रुपया पच्चीस पैसा के लमसम आपको खरीद पड़ता है। चौरासी रुपये बिकता है, यानी कि दो रुपये पचहत्तर पैसा आपको एक पैकेट इसको बेचने में बचत होती है। इसमें इसमें बहुत ही कम मार्जिन मिला है दोस्तों। वैसे तो थोड़ा ही अंतर रहता है, लेकिन हमने स्कीम में उठाया है, पाँच पीसेस एक ही साथ लिया है तो थोड़ा सस्ता पड़ गया दोस्तों, इसीलिए हमने इतना मंगवाया है। इसका पर्पस यही था। तो मैं समझता हूँ दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना काफ़ी है, आपको जानकारी मिल चुकी होगी जो कितना इसका होलसेल रेट है, कितना रिटेल मार्जिन है, हर एक चीज़ के बारे में आप समझ गए होंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। जुड़े रहें बनिया के साथ, क्योंकि बनिया है तो बढ़िया है। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलेंगे।